नमस्कार दोस्तों मैं शुबं हमारे यूटूब चैनल लाइफ चेंजर परलवाईन में आपका दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको XLCR से लेटेड एक न्यूज बताऊँगा और क्यों आपको XLCR करना चाहिए उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा तो वीडियो को लास तक जरूर देखे अगर चैनल बनाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए पर आप भी परलवाईन से जुड़े हैं तो कमेंट बॉक्स में जै परलवाईन जरूर लिखे चले वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो परलवाईन ने अपनी वेबसाइट पर अनॉंसमेंट कर दी है कि वो बोनाजा 2020 का फिप्त लेवल एक्सल सियर दस तारीक के आसपास ला सकता है और वो उसके लिए आपको दो दिनों का टाइम भी देगा मतलब टाइमर वहाँ पर चलेगा या तो वो आठ तारीक को आ सकता है या तो वो बारा तारीक को आ सकता है अब इसके बाद बहुत सारे लोगों के मन में ये कोश्चन था कि क्या हमें एक्सल सियर करना चाहिए और एक्सल सियर करने से हमें क्या फाइदा होगा और क्या नुक्सान होगा तो दोस्तो अगर आपको बोनाजा 2020 के जो उपर के लेवल आपने किये हुए हैं और उनके ओटोपूल आए हुए हैं तो आपको जरूर करना चाहिए उसी ओटोपूल से आप Excelsior कर सकते हो या फिर नहीं करा है आपने और आप उन तारीक में हो जहां पर आपके ओटोपूल ब क्योंकि आपने देखा होगा 2020 बोनाजा है कि जब चार लेवल आये थे मतलब जब 2020 बोनाजा आया था फरवरी 2020 में तो जिन लोगों ने उसे अपग्रेड कर लिया था जिन लोगों ने अपने लेवल को 2020 बोनाजा में अपग्रेड कर लिया था चारों लेवल में अपग्रे करके रखाए 25 तारिक से करके रखाए क्योंकि 25 नार्च को आने वाला था लेकिन थोड़ा लेट हो गया है तो बहुत सारे लीडर जो है वो अपने डीपी की पॉलिसी पर वर्क करता है अगर आपने बोनादा 2020 की डेट देखी होगी जब यह आया था साथ फरवरी 2020 को तो जिन्हों ने इस डेट पर अपने लेवल्स को अपग्रेड कर लिया था उनके ओड़ोपुल आ चुके हैं मतलब सबसे पहले उनी लोगों के आये थे बोनादा 2020 में जिन्होंने उसी तारीक को उसी दिन और उसी समय जब यह लॉंच हुआ था तब कर लिया था दोस्तों यहाँ पर एक एक सेकेंड का महत्व होता है आप समझ सकते हो इसी लिए यह सिस्टम भी समझता है इसी कारण से सिस्टम ने आपको यहा जो होता है वो छेचे महिने लेट हो जाते हैं फिर आप यह कहते हैं कि सर हम इतने बज़े जूड़े थे लेकिन हमारा ऑटो पूल नहीं आया इसी कारण से मैं यह विडियो बनाकर आपको बता रहा हूं कि अगर आपके पास डीपी है आपने डीपी अरेंज करके रखें य और साथ ही आपको कमपलसरी इंकम का फाइदा भी मिलेगा दोस्तो एक्सलसियर में उन लोगों को अपग्रेड तो करना ही चीए जिन्होंने बोनाजर 2020 के चारों लेवल कर लिये और अगर जिन्होंने नहीं किये वो पहले उन लेवल को करें ताकि उस समय आप लेट ना हो क्य इसलिए मैं आपको इस वीडियो के माद्यम से यह कहना चाहता हूं कि जैसे ही एक्सलसियर आता है आपको एक्सलसियर में अपने लेवल को अपग्रेड करना है आपको अपने डीपी को पहले से ही अरेंज करकर रखना है ताकि आपका जो आटो पूले एक्सलसियर का वो सब से पहले आए और उसका फाइदा आपको मिलें दोस्तों यह वीडियो में यही समाप्त करता हूँ अब मैं मिलता हूँ आपको अगले विडियो में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद